नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को गिरिडीह के झंडा मैदान से आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत की। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सभी उपायुक्तों को जन शिकायतों का त्वरित निपटारा करने के निर्देश दिए। उन्होंने कार्यक्रम के दौरान जनता से सीधे संवाद स्थापित कर उनकी शिकायतों तथा समस्याओं पर त्वरित कार्रवाई करने को कहा। साथ ही उन्होंने इस कार्यक्रम की जानकारी घर घर तक पहुंचाने के निर्देश दिए। इधर गिरिडीह जिला प्रशासन की ओर से जारी निर्देश में यह उल्लेख किया गया है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को मुस्लिम क्रियावादी संगठनों से खतरा है। जिला प्रशासन की ओर से अफसरों को सीएम की सुरक्षा के लिए निर्देश दिए गए हैं। जारी निर्देश के अनुसार हेमंत सोरेन को मुस्लिम क्रियावादी संगठनों के अलावा विभिन्न नक्सली समूहों से भी खतरा बताया गया है। इसको लेकर कार्यक्रम के दौरान सुरक्षा बढ़ा दी गई। हालांकि मुख्यमंत्री को जेड प्लस सुरक्षा के अंदर रखा गया है। Jharkhand में पच्चीस हजार शिक्षकों की जल्द होगी नियुक्ति। गिरिडीह पहुंचे सीएम हेमंत सोरेन ने आपदा से मौत पर आश्रितों को चार लाख रुपए देने की घोषणा की है। इसके साथ ही बुधवार को गिरिडीह के झंडा मैदान से राज्य की महत्वाकांक्षी आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम का उद्घाटन करते हुए मुख्यमंत्री ने कई बड़ी घोषणाएं की। इसके तहत जहां राज्य में जल्द पच्चीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति होगी, वहीं पलायन करने वाले मजदूरों की आकस्मिक मौत पर उनके परिजनों को चार लाख रुपए देने की बात कही। इसके अलावा राज्य भर में जिन लोगों की मौत सांप के डंसने, हाथी द्वारा मारे जाने, पानी में डूबने या अन्य आपदा से होती है तो सरकार ऐसे लोगों के परिजनों को चार लाख रुपए मुआवजा के तौर पर देगी। उन्होंने कहा है कि जो पूर्व में अलग अलग राशि देने का प्रावधान था उसे एक समान किया गया। इस मौके पर सीएम ने चार योजनाओं का उद्घाटन और संतावन योजनाओं का शिलान्यास भी किया। वहीं बाईस हजार से अधिक लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का भी वितरण किया। Ranchi के मुड़मा जतरा में शामिल हुए सीएम Hemant. Ranchi के मांडर प्रखंड स्थित मुड़मा जतरा स्थल पर आयोजित दो दिवसीय मुड़मा जतरा मेला 2022 के समापन समारोह में सीएम हेमंत सोरेन ने शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने उपस्थित लोगों से कहा है कि हड़िया दारू को लेकर बदनामी होती है, समाज के अंदर हड़िया दारू बेचना अभिश्राप है। हड़िया दारू समाज को नुकसान पहुंचाती है, नई पीढ़ी को खोखला कर देती है। इसलिए उन्होंने हड़िया दारू बेचने के काम से जुड़ी सभी माताओं बहनों से विनम्र प्रार्थना किया है कि हड़िया दारू की खरीद बिक्री का कार्य बंद करें। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार आपके लिए कई महत्वाकांक्षी योजनाएं का संचालन कर रही है, आप सभी उन योजनाओं से जुड़े।
14 अक्टूबर से third Jharkhand science film festival शुरुआत। तीसरा Jharkhand साइंस फ़िल्म फेस्टिवल की जानकारी देते हुए साइंस फॉर सोसाइटी Jharkhand के महासचिव डीएनएस आनंद ने कहा है कि 14 अक्टूबर को बोकारो में इस साइंस फ़िल्म फेस्टिवल का आगाज़ होगा। बोकारो यूनिट एवं एजुकेशन डिपार्टमेंट सेल और बोकारो स्टील प्लांट के सहयोग से इस फेस्टिवल में दो दिनों में पंद्रह से अधिक फ़िल्में दिखाई जाएगी। इनमें डॉक्यूमेंट्री, शॉर्ट फ़िल्म, एनिमेशन शामिल हैं। इस दौरान Jharkhand के अलावा बंगाल, केरल, उत्तर पूर्वी भारत, तमिलनाडु, राजस्थान, तेलंगाना, लद्दाख आदि राज्यों की फ़िल्म दिखाई जाएगी। बता दें, फेस्टिवल की शुरुआत आकाश राजपूत की film my life as a snail के साथ होगी। यह फ़िल्म एक घोंघे के जीवन के इर्द गिर्द घूमती है। यह फ़िल्म देश के कई विज्ञान महोत्सव में अवार्ड जीत चुकी है। महाकाल की नगरी उज्जैन में खरसावा के छऊ कलाकारों ने किया नृत्य। महाकाल की नगरी मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में महाकाल लोक के लोकार्पण के दौरान खरसावा शैली के छऊ नृत्य की प्रस्तुति हुई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 अक्टूबर को उज्जैन में महाकाल लोक का लोकार्पण किया था। इस दौरान देश के विभिन्न क्षेत्रों से पहुँचे करीब 800 कलाकारों ने अपने अपने क्षेत्र के नृत्य कला को प्रदर्शित किया। इसमें खरसावा के देहरी डीह के भव्य छऊ नृत्य कला केंद्र के कलाकारों ने भी छऊ नृत्य पेश किया। बता दें, छऊ गुरु परमानंद नंदा के नेतृत्व में पंद्रह सदस्यीय छऊ कलाकारों के भगवान शिव एवं भस्मासुर थीम पर शिव तांडव नृत्य पेश किया गया। इस दौरान पीएम ने हाथ जोड़कर कलाकारों को बढ़ाया हौसला। वहीं उज्जैन में नृत्य प्रस्तुत करने के बाद देहरीडीह के कलाकार काफ़ी उत्साहित दिखे। Ranchi में मिला मंकी पॉक्स का संदिग्ध डॉक्टर अलर्ट। राजधानी Ranchi में डेंगू और स्वाइन फ्लू के रोगियों के लगातार मिलने के बाद अब मंकी पॉक्स का एक संदिग्ध पाया गया है। रिम्स में मंगलवार को तीन नए डेंगू मरीज़ मिले, जिसके बाद नौ डेंगू मरीजों का इलाज आइसोलेशन वार्ड में हो रहा है। दूसरी ओर एक दिन पहले गढ़वा ज़िले से मिला स्वाइन फ्लू का एक मरीज़ रिम्स छोड़कर भाग गया है, जिसके बाद स्वाइन फ्लू का संक्रमण कई जगहों पर फैलने की संभावना बढ़ गई। डॉक्टरों ने बताया है कि स्वाइन फ्लू का मरीज़ ग्यारह साल का बच्चा था, जिसे उसके माता पिता ने बीती रात को ही भगा कर ले गए। इसकी सूचना पुलिस को दे दी गई है और उसे जल्द से जल्द पकड़कर अस्पताल में भर्ती कराने को कहा गया। इधर बोकारो के चंदन कियारी से एक 12 वर्षीय लड़की में मंकी पॉक्स के लक्षण पाए गए, जिसके बाद उसे रिम्स के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराया गया। पारा शिक्षकों का पारा गरम, बोले इसी दिन के लिए हवन किया था। सूबे के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि पारा शिक्षकों को वेतनमान नहीं दिया जा सकता, इसमें तकनीकी परेशानी आ रही है। पारा शिक्षकों की नियुक्ति में आरक्षण रोस्टर का पालन नहीं किया गया। इधर मंत्री के बयान से राज्य के बासठ हज़ार पारा शिक्षक भड़के हुए हैं। मंत्री के बयान पर नाराज़गी जताते हुए एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के जिला अध्यक्ष तुलसीराम महतो ने कहा है कि मीडिया चैनलों के माध्यम से पारा शिक्षकों के वेतनमान के सवाल पर मंत्री द्वारा दिया गया बयान काफ़ी अशोभनीय एवं संकुचित मानसिकता वाला है। यह पारा शिक्षकों के उज्जवल भविष्य की दिशा में अनिष्टकारी एवं घातक सिद्ध हो सकता है। उन्होंने कहा है कि वेतनमान पारा शिक्षकों का कर्मसिद्ध अधिकार है और उसे कोई रोक नहीं सकता। तुलसीराम ने कहा है कि जब शिक्षा मंत्री जानलेवा बीमारी से ग्रसित होकर जीवन और मौत से जूझ रहे थे, तब पारा शिक्षकों ने काफ़ी दिलो जान से पूजा अर्चना और हवन कर सत्यवान की तरह यमराज से लड़कर उनकी ज़िंदगी वापस कराई। अब आज यह दिन देखना पड़ रहा है। Jharkhand में 60 प्रतिशत से ज़्यादा बच्चे और महिलाएं एनीमिया की चपेट में। Jharkhand में किशोरी बालिकाएं और महिलाओं में एनीमिया एक गंभीर समस्या बन गई है। राज्य में पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों में सड़सठ फीसदी बच्चे एनीमिया पाए गए हैं। महिलाओं में यह बीमारी पैंसठ फीसदी जबकि पुरुषों में तीस फीसदी के आसपास पाई गई। Jharkhand देश के उन तीन राज्यों में शामिल है जहां आयरन फोलिक एसिड की कमी से पीड़ित मरीजों की संख्या काफ़ी अधिक है। हालांकि यहां लौह अयस्क के प्रचुर भंडार हैं, पर गरीबी और सामाजिक हालात से बच्चे, महिलाएं और अन्य आयरन की कमी से ग्रसित हैं। Jharkhand में एनजीटी की बालू निकासी पर लगी रोक हटने पर भी घाटों पर संकट बरकरार। Jharkhand में बालू निकासी पर लगी एनजीटी की रोक 16 अक्टूबर से हट जाएगी। यह रोक 10 जून से 15 अक्टूबर तक मानसून को लेकर लगती है। वहीं दूसरी ओर इस दौरान Jharkhand राज्य खनिज विकास निगम को टेंडर की प्रक्रिया पूरी करनी थी, जो नहीं हो सका। इससे रोक हटने के बाद भी राज्य के बालू घाट चालू नहीं हो सकेंगे। बता दें, पूर्व से बंदोबस्त केवल सत्रह बालू घाटों की ही निकासी हो सकेगी। जमशेदपुर में केसीसीआई हॉस्पिटल की लापरवाही से आठ लोगों की आंखें गई। जमशेदपुर स्थित केसीसीआई अस्पताल की लापरवाही की वजह से आठ लोगों की आंखों की रोशनी चली गई। दरअसल मामला यह है कि जिले से 45 किलोमीटर दूर घाटशिला अनुमंडल क्षेत्र का कीताडीह गांव है। ग्यारह माह पूर्व मुफ्त में आंख के इलाज के नाम पर गांव के आठ बुजुर्गों की आंखों का इलाज किया गया। हालांकि इस मामले में साकची पुलिस ने काली माटी रोड स्थित केसीसीआई अस्पताल के संचालक समेत अन्य के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया है। आपकी सरकार में सभी योजनाओं का मिलेगा लाभ। आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के जरिए आम नागरिकों को Jharkhand सरकार की सभी लोक कल्याणकारी योजनाओं की विस्तृत जानकारी दी जाएगी। Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत पाँच लाख नए green ration card, Savitribai Phule Kishori Samriddhi Yojana, मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना हेतु आवेदन, सर्वजन पेंशन योजना हेतु आवेदन, किसान क्रेडिट कार्ड हेतु आवेदन समेत अन्य योजनाओं का लाभ सुयोग्य लाभुकों से आवेदन प्राप्त कर जांचोपरांत दिया जाएगा। इसके अतिरिक्त मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना अंतर्गत आवेदन प्राप्त करना, मनरेगा अंतर्गत प्रत्येक गांव में न्यूनतम पाँच पाँच योजनाओं की स्वीकृति प्रदान करना, पंद्रहवें वित्त आयोग के वार्षिक लक्ष्य के विरुद्ध शत प्रतिशत योजनाओं को स्वीकृति करते हुए उन्हें प्रारंभ करना, वहीं धोती, साड़ी, लुंगी और कंबल का वितरण करना है।
Jharkhand में दिसंबर जनवरी में नगर निकाय चुनाव। बिना ओबीसी आरक्षण के नगर निकाय चुनाव कराने के राज्य सरकार के निर्णय के बाद राज्य में शीघ्र चुनाव का रास्ता साफ हो गया है। राज्य निर्वाचन आयोग भी चुनाव कराने को तैयार है। अब तक की तैयारी के अनुसार इस साल के दिसंबर तथा अगले साल जनवरी माह में चुनाव हो सकता है। इस माह के अंतिम सप्ताह या नवंबर माह के पहले सप्ताह में चुनाव की घोषणा हो सकती है। बता दें, ओबीसी के आरक्षण सीटों को ओपन सीट मानते हुए निकाय चुनाव कराने के राज्य मंत्रिपरिषद के निर्णय के बाद इसका गजट प्रकाशन होगा। मांगों को लेकर भूख हड़ताल पर रेल कर्मचारी। लंबे समय से लंबित मांगों को लेकर all India railway men's federation के देशव्यापी भूख हड़ताल में धनबाद के कर्मचारी भी शामिल हुए हैं। धनबाद स्टेशन परिसर में ईस्ट सेंट्रल रेलवे कर्मचारी यूनियन से जुड़े कर्मचारी भूख हड़ताल पर बैठ गए। अपनी मांगों को लेकर रेल कर्मचारी आंदोलन कर रहे हैं। इंकलाब के नारों से स्टेशन परिसर गूंज रहा है। रेलकर्मी लंबित मांगों को पूरा करने की मांग कर रहे हैं। यूनियन के मीडिया प्रभारी एन के खवास ने बताया है कि 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक की अवधि में बढ़े महंगाई भत्ते और महंगाई राहत के एरियर भुगतान समेत 16 सूत्री मांगे काफ़ी समय से लंबित है। गिरिडीह से बाइक चोर गिरोह के आठ सदस्य गिरफ्तार। गिरिडीह जिले के जमुआ ब्लॉक गेट के पास से 6 अक्टूबर को चोरी हुई बाइक मामले का उद्भेदन जमुआ पुलिस ने कर दिया है। बाइक चोर के सरगना सरिया थाना के पावापुर निवासी सुरेश यादव सहित आठ लोगों को हिरासत में लिया है। बता दें, सुरेश दो माह पहले ही जेल से छुटकर आया था। पुलिस ने चोरी की सात बाइक और एक ऑटो को भी सरिया, पचम्बा और भेलवा घाटी थाना क्षेत्र से बरामद किया। हजारीबाग में तेईस हाथियों का आतंक जारी। Jharkhand के कई जिलों में आए दिन हाथियों का उत्पात देखने को मिल रहा है। बता दें, हजारीबाग जिले के केरेडारी प्रखंड के पताल और बुड्डू पंचायत में तेईस हाथियों का झुंड बीते चार दिनों से लगातार उत्पात मचा रहा है। बीते रात्रि हाथियों के झुंड ने पताल पंचायत के पड़रिया में कई घरों को क्षतिग्रस्त कर दिया। वहीं वर्तमान में हाथियों का झुंड बुड्डू पंचायत के मंझला बोन के जंगल में मौजूद है। हाथियों के कारण ग्रामीण काफ़ी दहशत में है और रतजागा करने को लेकर बाध्य हैं। बता दें, पताल पंचायत के मुखिया नेहा ने बताया है कि पावर वन विभाग को सूचना दी गई, लेकिन वन विभाग इसमें विफल साबित हुई है। Jharkhand में 13 अक्टूबर तक बारिश को लेकर अलर्ट। Jharkhand में मौसम का मिजाज अभी भी बिगड़ा हुआ है और अगले कुछ दिन कमोबेश ऐसी ही स्थिति बनी रहने की संभावना है। प्रदेश के अधिकतर जिलों में 13 अक्टूबर तक बारिश से राहत नहीं मिलने वाली है। बता दें, रांची मौसम केंद्र के अनुसार 13 अक्टूबर तक हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई गई। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अगले कुछ घंटों में Jharkhand के कई जिलों में बारिश के साथ वज्रपात होने की आशंका है। मौसम केंद्र ने इसे लेकर चेतावनी जारी कर दी है। मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के मुताबिक आने वाले कुछ घंटों में बारिश और वज्रपात की संभावना है।
आदिवासी समाज के हित के लिए सरकार काम कर रही मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि मुड़मा यात्रा मेला की परंपरा सदियों से चली आ रही है। एक दौर ऐसा भी आया था जब समाज में थोड़ा बहुत बिखराव नजर आ रहा था, तभी दिसोम गुरु शिबू सोरेन, पूर्व विधायक बंधु तिर्की एवं धर्म गुरु बंधन तिग्गा ने मुड़मा यात्रा मेला स्थल में एक ऐसा मजबूत नींव रखा कि आज सिर्फ Jharkhand ही नहीं बल्कि कई राज्यों के लोगों का जुटान यहाँ होता है। अलग राज्य का सपना गुरुजी ने देखा था। गुरुजी एवं Jharkhand के कई आदिवासी वीर महापुरुषों के संघर्ष और त्याग की बदौलत अलग राज्य का सपना साकार हुआ है। आदिवासी समाज के हित के लिए हमारी सरकार प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रही है। Jharkhand सरकार अपने सभी वादों को पूरा करने में लगी है। आदिवासियों के लिए सरना धर्म कोड उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति सहित सभी अपेक्षाओं को पूरा करने का काम राज्य सरकार कर रही है। ग्राम इंजीनियर कार्यक्रम एक सौ पैंसठ प्रशिक्षुओं के लिए दीक्षांत समारोह। दीक्षांत समारोह में एक सौ पैंसठ प्रशिक्षुओं को प्रमाण पत्र प्रदान किया जाएगा। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस सभी को प्रमाण पत्र प्रदान करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत के विजन पर आधारित ग्रामीण उद्यमी कौशल प्रशिक्षण कार्यक्रम का लक्ष्य ग्रामीण युवाओं को विशिष्ट कौशल का अवसर प्रदान करके उन्हें सशक्त बनाना है। बता दें, मई 2022 में मध्य प्रदेश के भोपाल में पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया था। अब अगले चरण 1.2 में चार राज्य मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, Jharkhand, उड़ीसा में कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। सफलतापूर्वक प्रशिक्षण लेने वाले एक सौ पैंसठ लोगों को 13 अक्टूबर 2022 को प्रमाण पत्र दिए जाएंगे। आरा से Ranchi के लिए सप्ताह में तीन दिन एक्सप्रेस। भोजपुर जिला के लोगों को अब Ranchi जाने के लिए परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब आरा Ranchi एक्सप्रेस का गुरुवार से सप्ताह में एक के बदले तीन दिन परिचालन होगा। बता दें, गुरुवार को यह ट्रेन जीरो तीन छः तीन नौ आरा Ranchi उद्घाटन स्पेशल के रूप में आरा जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर चार से दस बजे प्रस्थान करेगी। वहीं आरा से खुलने के बाद यह गाड़ी सासाराम, अनुग्रह नारायण रोड, गया, कोडरमा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, गोमो, बोकारो स्टील सिटी, मुरी स्टेशन पर रुकते हुए रात आठ बजकर दस मिनट पर Ranchi पहुंचेगी। सिमडेगा में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत। Jharkhand की महत्वाकांक्षी आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत सिमडेगा में भी हुई। डीसी आर रोनिटा ने सिमडेगा प्रखंड के टैसेरा पंचायत में आयोजित कार्यक्रम का दीप प्रज्वलित कर इसका शुभारंभ किया। पहले दिन नौ पंचायतों में विशेष शिविर का आयोजन हुआ। इस मौके पर डीसी ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि प्रखंड स्तर पर तीस दिन एवं जिला स्तर पर पंद्रह दिन की अवधि में मामलों का निपटारा करें।
खूंटी में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार की शुरुआत। खूंटी के अड़की स्थित पूर्णा नगर में Jharkhand सरकार के महत्वाकांक्षी आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत डीसी शशि रंजन ने किया। इस मौके पर उन्होंने ग्रामीणों के आवेदनों को ऑन स्पॉट समाधान करने का निर्देश अधिकारियों को दिया है। इस मौके पर खूंटी डीसी ने शिविर में लगाए गए विभिन्न स्टॉल का निरीक्षण करते हुए उन्होंने ग्रामीणों से स्टॉल में जाकर जानकारी प्राप्त करने और आवेदन करने की अपील की। बता दें, शिविर में सरोजन पेंशन योजना के तहत पानो देवी, कनक सिंह मुंडा और मसीह देवी के आवेदन का त्वरित निष्पादन करते हुए डीसी ने योजना का लाभ प्रदान किया गया। dumka में लापता छात्र समेत चार लोगों का मिला शव। dumka जिला में चंद घंटे के अंतराल पर अलग अलग थाना क्षेत्र के पुलिस ने चार शव बरामद किए हैं। तीन शव फंदे में लटके हुए मिले, जबकि एक अधेड़ महिला का शव रेलवे ट्रैक के बगल से बरामद किया गया। मृतकों में एक आदिवासी किशोरी है जो संत रीता हाई स्कूल शिकारीपाड़ा के दसवीं की छात्रा थी। पुलिस सभी शव को बरामद कर जांच पड़ताल में जुट गई है। बताया गया है कि छात्रा गत सात अक्टूबर से लापता थी। परिजन उसे खोज भी रहे थे, पर उसका कहीं सुराग नहीं मिल रहा था। मंगलवार की शाम इसकी सूचना परिजनों ने पुलिस को दी थी। उसका विकृत हो चुका शव फंदे से झूलते हुए काठीकुंड के परतला जंगल से बरामद हुआ है। अष्टम उरांव के नाम पर बन रही पीसीसी सड़क। गुमला के गांव के उबड़ खाबड़ ग्राउंड से खेलकर और माड़ भात खाकर अंडर सत्रह भारतीय फुटबॉल टीम की कप्तान बनी अष्टम उरांव के मां बाप मजदूरी करते दिखे। जिस बेटी के नाम से पीसीसी सड़क का निर्माण हो रहा है, उसी सड़क निर्माण में उसके मां बाप मजदूरी कर रहे हैं। बता दें, इतना ही नहीं, इन्हें पूरी मजदूरी भी नहीं मिली है। आधा मजदूरी दिया गया, जबकि आधे मजदूरी की राशि अब भी ठेकेदार के पास है। बता दें कि गुमला की बेटी अष्टम उरांव ने अपने बुलंद हौसले एवं जज्बे से अपनी अलग पहचान बनाई और आज वह फीफा वर्ल्ड कप में भारतीय महिला फुटबॉल टीम की कप्तान बनी है। टाटा स्टील में साक्षात्कार को पहुंची उम्मीदवारों को स्थानीय बेरोजगारों ने रोका। नोवामुंडी प्रखंड के स्थानीय बेरोजगार महिलाओं ने बुधवार को टाटा स्टील में साक्षात्कार देने पहुंची महिला उम्मीदवारों को गेट के बाहर रोक दिया। नोवामुंडी थाने से पुलिस और कंपनी के सुरक्षा अधिकारियों के हस्तक्षेप के तीन घंटे के बाद करीब साढ़े दस बजे उम्मीदवारों को साक्षात्कार के लिए कमरे में प्रवेश कराया गया। स्थानीय बेरोजगार महिलाएं हाल ही में टाटा स्टील द्वारा ली गई ऑनलाइन परीक्षा का परीक्षा पर सार्वजनिक नहीं करने की नाराजगी थी। Jharkhand में प्लस टू की पढ़ाई के लिए छात्रों को नहीं जाना होगा दूर। अब छात्र छात्राओं को ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा की पढ़ाई के लिए अपने घर से बहुत अधिक दूर नहीं जाना पड़ेगा, यानी जो स्कूल की दूरी होगी बहुत अधिक तय नहीं करनी होगी।
ऐसे नियम तैयार किए जा रहे हैं कि दस हज़ार की आबादी पर और प्रत्येक सात से आठ किलोमीटर की परिधि में एक प्लस टू स्कूल की सुविधा उपलब्ध कराई जा सके। इसका उद्देश्य है बच्चों को अपने घर के आसपास ही प्लस टू की सारी सुविधाएं मुहैया कराना। बता दें, माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने ऐसे क्षेत्र में प्लस टू स्कूलों की सुविधा के लिए अनुशंसा भेजने का निर्देश दिया। मुख्यालय से प्राप्त पत्र के बाद डीसी संदीप सिंह ने जिला शिक्षा पदाधिकारी को आदेश दिया है कि सभी प्रखंडों से प्रस्तावित स्कूलों की सूची प्राप्त करें। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.